गुड़मणी बच्चो स्वागता आपके अपने चैनल आर पी पबले स्कूल जोगड़र में और जैसे कि आप देखते हैं कि हम रोज आपको बहुती सुन्दर सुन्दर कहाणियां आपकी बुक की कहाणियां इंगलेश में भी हिंदी में भी रोज सुनाते हैं समझाते हैं और पढ़ाते भी ये किताब तो इसी क्रम में इसी स्रंकला में आज हम लेकर आए क्लाश थर्ड की हिंदी की बुक की बहुत इसमर कहानी शायद आपने सुनी होगी उस कहानी का नाम है बाबा भारती बाबा भारती आपने सुनागा इस कहानी में बाबा होते हैं भारती नाम क वो सिल्तान की बहुत देख रिकरते हैं बहुत उसको लाट प्यार से उसको पालते हैं के खूप शेवा करते हैं तबी खड़क सिंग देख लेता है, खड़क सिंग का मन उस घोड़े पर आ जाता है, वो किसी भी हालत में, किसी भी तरह से उसको घोड़े को लेना चाहता है, चिनना चाहता है, और इवार उनके पास आता है, और अपनी उनकी चापलूसी से एक तरह से कहते के उनको धोखा कर उनके घोड़े को वहां से ले जाता है और बावा भारती इसी तरह से उनको समझाते हैं कि कभी हमें किसी के बिश्वास को नहीं तुड़ना चाहिए किजी के साथ विश्वास घात नहीं करना चाहिए सारी बाते कहानी बताएंगे बहुती बंदास तरीके से आपको समझाएंगे पढ़ा के चलि आए आए आप जाने का लेते हैं किताब की माद्यम से चैप्टर की माद्यम से और पढ़ते हैं इस कहानी को बाव भारती इसका नाम है इसमा सुल्तान और खड़क सिंग के बारें आग्या आए आए स्टाट करते हैं आपकी एभक श्रूर करते हैं आपकी अब अब पर जिसका नाम है है इन लाइन की बुक है क्लास थर्ड़ की और उसका चैप्टर हमने बता जानकारी ज्यादा रहने के लिए ज्याद्द स्थी नाम है ज्यादा ज्यान हासिल करने केमेंस के मीनिंग जो सभ्ढों से शब्धु नहीं गाइए तो इसकी मीनिंगी जो मीनिंग जो समझज लें पर अच्छे से मीनिंग यह आगे मीनिंंग इनकी आगे बराबरी के मतल़ नहीं हो ना तो बराबरी माने जोड फिर तारीफ तारीफ प्रासशा करना किसी बादर हम को Americans कै अच्छा कहना फिर लगाए निंग निंगराणी का मतलब देखबाल पर अपाहिज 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 हम जानते हो जो अपंग होता है किसी का या पैर या हाथ किसी भी चीज़ से बिकलांग होता है किसी यंकिसा उसको हम अपाहिज कहते हैं अपंग कहते हैं उसका मतलब अपंग होता है फिर घटना घटना मतलब वारदात कहीं पर कोई घटना हो गई है ना कोई हैपनिंग हो गई इसको वार गोड़े बांधने की जगए सबस्क्राइट कर लें वीडियो को खूश शेयर करें से और बच्चों को इसका फायदा मिले कहानी कैसे लेगी और इससे आपको कितना ग्यान मिला यह हम जरू कमेंट बाक्स बताईएगा पढ़ाना का धंक कैसा लगा यह जरू बताई जिससे हमारा जो मनोवल है वो बढ़ता रहे और हम लीगे लिखा हुआ है बाबा भारती गाउँ के मंदिर में रहते थे उनका आधेक समय भजन पूजन में बीतिता पूरे चेत्र में जो सुल्तान ता उसके बरावरी का उसके जोड़ का कोई गोड़ा नहीं था इसी इलाके में खड़क सिंग नाम का एक डाकु भी था उसी छेतर में खड़क सिंग नाम डाकु रहता था लोग उसके नाम से थर-थर कापती है नहीं कि भूती खुनखार कह सकतने है अत्याचारी या वह नृदे ये डाकु था उसने किसी से सुल्तान की तारिफ सुनी किसने उसको बताया कि बाबा भारती का बहुत अच्छा घोड़ा है वो तुम्हारे लाइक है वो बाबा के पास क्या कर रहा है इस तरह से उसको किसने बताया बै उसे देखने बाबा भारती के पास पहुंचा गोड़े की सुन्दरता उसका कद उसकी चाल से खड़क सिंग का मन मुह लिया यह जो घोड़े को उसने देखा घोड़े की चाल देखी उसका कद देखा उसकी बनावर देखी तो पचारा बिल्कुल एट्रेक्ट हो गया करसित हो घोड़े को देखकर खड़क सिंग जाते जाते उसने कहा बाबा जी मैं यह गोड़ा आपके पास नहीं रहने दूँगा बाबा जी मैं यह गोड़ा आपके पास यह अनके बाबा जी को चेताव ने दे गया कि यह गोड़ा किसी दरसे में ले जाऊंगा बाबा भारती डर गए बुड़र गए कहीं है मुझे मार ना दे मैं गोड़े को किस्ता से ले जाए वे रात दिन अस्तवल की निगरानी करने लगे कई महने बीत गए जब लंबा टाइम होता है तो आदमी बात का भूल जाता है तो सकता है बावई भूल गए हूँ लेकिन गडवड की कोई बात नहीं होई अची कोई बारदा तो आधा जैसे कि बावड़ वे खड़कि ने कहा था कि गोड़ा ले जाओगा अची कोई बात नहीं होई अब बीन निश्चिन्त हो गए उन्होंने सोच आ खड़कि गोड़े की बात साथ भूल गया है एक देन शाम के समय बाबा भारती घोड़े पर घूमने जा रहते राश्ते में का अपाहिज बढ़े था अपाहिज मतलब अपंग जिसका कोई हाथ या पर खरा होता उसको वो अपाहिज रही था वास्ता में वोई डाकू था तो वह बोला यहने अपाहिज बोला ओ बाबा मैं दुखिया हूं मुझे आघ देकी के लखा है वो अपाहिज बोला कि मुझे रामा वाला जाना है घोडे पर चड़ा लो वहगवान तमारे भौला करेगा कि वह संत महात्मा तो हुते डैंडालों है बाबा भारती उतर पड़े उन्होंने अपायज को घोड़े पर बठा दिया वो ले चल वही तुम अपायज हो तो तुम बैठके लो मैं तो पैदल भी चल लूँगा वे अपने आप लगाम पकड़ कर धीरे धीरे चलने लगे अचाना के घटका लगा घोड़े के लगाम बाबा भारती घाज से चूट गई यानि कि वो अपायज नहीं था वो वही खड़क सिंग डाकू था जो घोड़ा लेने की बात कर गया था उसे अपायज ने अपने हाथ में लिया वे चूट पड़े वे तो खड़क सिंग था उन्हें घोड़े को एड़ लगाई बाबा भारती ने चिला कर उसे का ये घोड़ा अब तुम्हारा हो गया लेकिन मेरी एक बात माल लेना इस घटना के बारे में किसी को कुछ बताना मत बाबा भारती ने कहा कि घटना के बारे में किसी को कुछ ना बताना अब ऐसा क्यों कहा तो देखो खड़क सिंग पूछता है खड़क सिंग ने पूछा आखर क्यों आखिर मैं क्यों नहीं बता हूं उसके बारे में तो बावा भारती बोले इसलिए कि गटना को सुनकर आगे चलकर लोग किसी गरीब पर विश्वास नहीं करेंगे जब ऐसी बात बावा भारती ने उस खड़क सिंग से कही तो खड़क सिंग तो चला गया परन्तु बावा की आवाज उसके कान हो में गूश्थी रही वो सोचने लगा, यहनि उसको भावा भारती बहुए बात यादा रहती बावा भारती ने कहाता कि कोई गरीब पर विश्वास नहीं करेगा तो बावा भारती कितने महान है वो सोच तराज के यो बात गुंचति रही और सोचने लगा कि बावा भारती कितने महान हैं उन्हें अपनी हाने की कोई चिंटा है ऐसा आदमी आदमी नहीं देवता होता है और देखो उसका हिरदे परिवतन होने लगा उसका नही essa मन बडलने लगा उसके अमन बदल गया एक रात वाए घोड़े को चिपचा बावा भारती का इस्टबल में बांध आया उसके अमन बदला उसका हैरे परवरतन हुआ उसने अपनी गलती को सुधार आपस से अताब किया और घोड़े को बापस भही पर बांध गया अगले दिन बड़े सवेरे बावा भारती नहाकर वापस आ रहते घोड़े ने अपने सामी के पैरों की आवाज पहचान ली भाए हिन हिनाया बावा भारती ने सुल्तान की आवाज पहचान ली भी अपने घोड़े से लिपट कर रोने लगे भी बोले अब कोई गरीबों की साहता से मूँ ना मोड़ेगा अब उनको विश्वास हो गया कि मेरी बास से जो खड़क सिंग है उसका हिर्दे परिवर्तन हुआ उसका मुन बदला है अब हर आदमी किसी गरीब की अपायज की बेसार की साहता अवस्ष करेगा ऐसा उनको विश्वास हो गया तो ये बचे इतनी संदर कहानिया इन किताबों में दी गई हैं इसे हमें कोई सीखना चाहिए कुछ इसे ग्यान लेना चाहिए इसलिए हम आपको हर रोज कोई ना कोई इस तरह की कहानी बताते है जिसमें कोई ना कोई ग्यान च्पा होता है कोई उद्देश च्पा होता है कोई सीख च्पी होती है हमें किताबों से मद कोई सीखने की मिलता है और सीखना चाहिए चलिए अब की सीख के बारे हम समय लेते हैं कहानी क्या सिखाती है क्या सिख्षा देती है तो देखे लिखा वाई प्रस्तित कहानी से हमें ये एक सिख्षा मिलती है कि हमें किसी के साथ विश्वाज घात नहीं करना चाहिए वरन्या कोई किसी गरीब लाचार की मदद करने में भी संकोच करेगा तो कोई अडर रहेगा ख किसी के साथ विश्वास घात नहीं करना चाहिए जिससे और व्यक्ति पर भी कोई विश्वास करना छोड़ दें तो पैर बच्छो हमें उम्मीदे कहाने आपको बहुत अच्छी लेगी पसंद आए होगी और हम आपसे अप्रेक्षा करते हैं आशा करते हैं कि आपको आपने सबस्क्राइब पताएगा और हम आपको अच्छी सपने बिदलना चाहते हैं तब तक कलिए जय हिंद नमस्कार